नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजायाद हो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की हो दिल्ली की मुख्यमंत्री अर्विंद्र केजरीवाल ने दिल्ली बोर्ड आफ स्कूल एजुकेशन के गठन को मंजूरी दे दी है उन्होंने कहा कि दिल्ली Board of School Education के स्थापना दिल्ली की सिच्छा व्यवस्था में हो रहे क्रांती कावी परिवर्तन को नई उचायों की तरफ लेकर जाएगा सीयमर्विंद केज्रिवाल ने इस बारे में जानकारी देते हुवे कहा कि आज हमने दिल्ली की कैबिनेट में दिल्ली Board of School Education के गठन को मंजूरी दे दी उन्होंने बताया कि ये बोड तीन अच्छे पूरे करेगा हमें ऐसे बच्चे तयार करने हैं जो कटर देश फक्त हो जो आने वाले समय में हर छेतर में देश की जिम्मेदारी अपने कंधों पर उठाने के लिए तयार हो हमारे बच्चे अच्छे इंसान बने और ये बोड बच्चों को अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए तैयार करेगा उन्होंने कहा कि इसके बाद दिल्ली का वपना अलग सिच्छा बोड होगा हाला कि ये बाकी राज्यों के सिच्छा बोड से अलग होगा सियम किजरिवाल ने कहा कि पूरे देश में देखा है कि दिल्ली की सिच्छा ववस्ता में किस खडर क्रांथिकारी परिवर्तन आई है इसक्छों में सिच्छा में सुधार किया गया है बच्चों के रिजल्ट 98 फिस दीज तक आ रहे हैं उन्होंने कहा कि अंतराश्ट्री इस्तर का बोर्ड बनाया जा रहा है इंटरनेशनल प्रैक्टिकल को हम स्कूल और बोर्ड में लेकर आएंगे इस साल 20 से 25 सरकारी स्कूलों को इस बोर्ड में सामिल किया जाएगा हमें उमीद है कि 4 से 5 साल में स्वेच्छा से सारे सरकारी नीजी स्कूल बोर्ड में सामिल हो जाएंगे विरो रिपोर्ड आईपिन नमस्कार आज जो एलान में करने जा रहा हूँ उसका असर केवल दिल्ली की शिक्षा विवस्था ने मैं समझता हूँ कि भविश्य में हमारे देश की शिक्षा विवस्था पर भी बहुत गहरा असर पढ़ने वाला है आज हम लोगों ने दिल्ली की कैबिनेट में दिल्ली बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन के गठन की एप्रूवल दे दिये दिल्ली में अलग से अब एक दिल्ली बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन बनाया जाएगा यह कोई मामूली बोर्ड शिक्षा बोर्ड नहीं है जैसे हर राज्य का अपना एक शिक्षा बोर्ड होता है तो ऐसा नहीं है कि अब दिल्ली में हमारी सरकार है तो हमने तैक कि हम भी एक अपना अलग शिक्षा बोर्ड बनाएंगे ऐसा नहीं है ये शिक्षा बोर्ड बनाने की जरूरत क्यों पड़ी और इस शिक्षा बोर्ड के जरी हम क्या हासिल करना चाहते हैं पूरा देश देख रहा है कि पिछले छे साल के अंदर दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था के अंदर क्रांतिकारी परिवर्टन हुए हैं पिछले छे साल में सबसे पहले हमने यह यात्रा शुरू की कि हमने दिल्ली के बजट का लगबग 25 प्रतिशत हर वर्ष बजट का 25 प्रतिशत पैसा शिक्षा के ओपर खर्च करना चालू कर दिया इससे क्या हुआ सरकारी स्कूलों की शांदार बिल्डिंग बनने लगी स्कूलों के अंदर अच्छी लैब्स बनने लगी स्कूलों के अंदर अच्छी कमरे बनने लगे स्कूलों के अंदर अच्छे auditorium बनने लगे पूरा जो सरकारी स्कूलों का धाचा था जो की हीन भावना से ग्रसित था प्राइवेट स्कूलों के अंदर अच्छा इंफरसक्चर होता था, सरकारी स्कूलों के बच्चों के अंदर एक हीन भालना होती थी, जब सरकारी स्कूलों पे हमने 25 प्रतिशत बजट खर्च करना चालो किया, तो सरकारी स्कूलों का पूरा काया पलट होने लगा, दूसरा बड़ा परिवर्तन हमने किया कि अपने Teachers को और Principles को बहुत बड़े स्तर के उपर हमने Training करने के लिए भेजा हमने उने Cambridge भेजा, Singapore भेजा, Finland भेजा, America भेजा, Canada भेजा, I am Lakhnau भेजा, I am Ahmedabad भेजा हमारे धेर सारे Teachers और Principles वहां से Training करके लोटे हमने अपने बच्चों को फॉरिंग भेजना चालू किया हमने अपने बच्चों को Chemistry, Physics, Maths के Olympiard के लिए विदेशों में भेजा हमारे बच्चों ने भारत का नित्रत्व किया और कई जगहों से हमारे दिल्ली के बच्चे मेडल जीत के लोटे जब यह teachers और बच्चे वापस लोटे तो इनके अंदर एक जबरदस्त आत्म विश्वास था और कुछ कर गुजरने की इच्छा थी तीसरा हमने बड़ा परिवर्तन किया कि हमने अपने principles को empower किया अभी तक हर school के अंदर दिल्ली सरकार का डिरेक्टोरेट ओफ एजुकेशन का बहुत ज़ादा इंटेफरेंस होता था छोटी छोटी चीजों के उपर school में कुछ भी खरीदना है school में कुछ भी रिपेर कराना है सरकार से permission लो कई-कई teachers की post कई-कई सालों तक खाली पड़ी रहती थी अब हमने प्रिंसिपल को पावर दे दी प्रिंसिपल की पावर पाँच हजार रुपे से बढ़ाके पचास हजार रुपे कर दी और उसको पावर दे दी कि अगर सरकार किसी teacher की appointment regular नहीं कर पारी तो वो एक session के लिए बाहर से किसी teacher की appointment करके अपना बच्चो को बच्चो की पढ़ाई सफर नहीं होनी चाहिए हमने हर स्कूल के अंदर estate managers की न्युकती की कई नहीं नहीं चौथा कई नहीं नहीं प्रियोक किये गए सरकारी स्कूलों के बारे में कहा जाता है कि पांचवी अपनी क्लास तक भी बच्चे आते आते हैं उनको ना अपनी किताब पढ़नी आती है ना अपना एक लाइन पढ़नी आती है ना गनित के basic questions आते है उनको तयार करने के लिए हमने mission चनौती और mission बुनियाद जैसे कारे करम नहीं नहीं प्रयोग शरू किये happiness curriculum लेके आए जैसे बच्चों को meditation कराना सिखाते हैं बच्चों के interpersonal relations अपने माबाप के साथ, अपने परिवार के साथ अपने दोस्तों के साथ रिष्टे अच्छे होते हैं बच्चों के emotional needs पूरे होते हैं happiness curriculum लेके आये entrepreneurship curriculum लेके आये तो इस तरह से कई सारे प्रयोग पिछले 6 साल के अंदर किये गए जिसकी वज़े से आज दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे 98% आने लगे हैं प्राइवेट स्कूलों से ज़्यादा नतीजे आने लगे हैं हमारे बच्चों का engineering में medical में बड़े बड़े अच्छे-च्छे colleges के अंदर admission होने लगे हैं parents को भरोसा हो गया है कि अब हमारे बच्चे सरकारी स्कूलों के अंदर उनका भविश्य सुरक्षित है यह बहुत बड़ी बात है जो parents पहले सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को भीजना नहीं चाहते थे आज वो parents अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में जब भेजते हैं तो उनको भरोसा होता है कि उनके बच्चों का भविश्य सुरक्षित है बच्चों के अंदर एक अब अगला स्टेप लेने का समय आया है, अब ये तैय करने का समय आया है कि स्कूलों में क्या पढ़ाया जा रहा है और कैसे पढ़ाया जा रहा है हम शिक्षा क्यों देते हैं अपने बच्चों को हम शिक्षा देते हैं तीन कारणों से और अब वो तीनों लक्ष ये जो डिल्ली बोड ऑफ स्कूल एजूकेशन बनाया जा रहा है ये ये तीन लक्ष पूरे करेगा पहला लक्ष हमें ऐसे बच्चे तयार करने हैं जो कटर द लिए मर मिटने का जजबा रखते हूं, हमारे बचके हमारे देश का भविश्य हैं, हमें ऐसे बचके तयार करने हैं, जो आने वाले समय में हर क्षेत्र के अंदर इस देश की जिम्मेधारी अपने कंधों पर उठाने के लिए तयार हुए. उन्हें तयार करना पड़ेगा अपने बच्चों को, चाहे वो साइंस का ख्षेतर हो, चाहे टिकनोलोजी का ख्षेतर हो, चाहे बिजनस का ख्षेतर हो, चाहे व्यापार का ख्षेतर हो, चाहे राजनीती का ख्षेतर हो, चाहे समाजिक ख्षेतर हो, हर ख्षेतर के अंदर हमा दिवारे बच्चे अच्छे इनसान बनें, चाहे किसी भी धरम के लोग हों, चाहे किसी भी जाती के लोग हों, चाहे अमीर हों, चाहे गरीब हों, ये सारी दिवारे तोड़ के एक दूसरे को इनसान समझना है, और अपना जीवन एक तरफ जहां अपने परिवार के लिए वो बच्चे बोड तयार करें और तीसरा आज हमारे देश के अंदर सबसे बड़ी समस्या है बड़ी बड़ी डिग्री पीएचडी करने के बाद बीएच्टी बीकॉम एमकॉम बड़ी डिग्रियां करने के बाद भी बच्चों को नौकरी नहीं मिल रही बच्चे घर में पर खड़ा होने के लिए तयार करेगा ताकि जब शिक्षा करके वो निकले तो वो रोजगार ढूंडने के लिए दरदर की उसे ठोकरे न खाने पड़े उसका रोजगार उसके साथ तयार होना चाहिए ऐसी शिक्षा तयार की जाएगी इसलिए इस बोड का गठन किया जा है ऐसे ऐसी शिक्षा देने के लिए ऐसा शिक्षा का कंटेंट तयार करने के लिए और प्रक्रिया ऐसी बनाई जाए आज हमारा पूरा का पूरा शिक्षा तंत्र रटने पे जोर देता है रटो और साल के अंत में तीन घंटे के पेपर के अंदर उलटके आ जाए यह बदल एस면 grapes सौन के आंत में 3 घंटे में नहीं लिया जाएगा उसका assessment पूरा साल लगातार चलता रहेगा उस बच्चे का assessment लगातार पूरा साल चलेगा। यह international स्तर का बोर्ड बनाया जा रहा है जिसमें धेर सारे international संस्थाओं से सहयोग लिया जाएगा, international practices को study किया गया है और और भी study किया जाएगा और उन international practices को हम दिल्ली में अपने स्कूलों में और अपने बोर्ड में लेके आएंगे, इसमें high-end techniques का इस्तिमाल किया जाएगा बच्चों को पढ़ाने के लिए और बच्चों की assessment करने के लिए, जैसे मैंने बताया कि रटने के ऊपर से ध्यान हटाके, अब समझने के ऊपर और personality development एक बच्चे को तयार किया जाएगा, हमारा यह मानना है कि भगवान ने इंसान को बनाया है, हर इंसान के अंदर कुछ न कुछ उसके अंदर specialty, हर इंसान special है, वो क्या special है, यह शिक्षा प्रनाली की जिम्मेदारी होगी कि उस बच्चे की specialty को निकाल के, उसकी किस चीज में रुची है, और उसे किस चीज की ज़रूरत है, उसका career किस चीज में होना चाहिए और इसे कौन सा course पढ़ना चाहिए, य यह शिक्षा प्रनाली निकाल के उस बच्चे को वही सिखाया जाएगा, जिसमें वो माहिर है, ना कि एक रट्टु तोता जो अभी बनते हैं वो बनाए जाएगा, दिल्ली में 1000 के करीब लगबग सरकारी स्कूल हैं, 1700 के करीब private school हैं, इन में जितने बच्चे पढ़ते हैं Mostly सरकारी स्कूल सारे CBSC के हैं और 1700 जो private school हैं ये भी Mostly CBSC के हैं, इस वर्ष 21 अकैडमी की एर में 20 से 25 सरकारी स्कूलों को, हम एक साथ सारे स्कूलों को इस board में नहीं लेके आएंगे, इस साल सबसे पहले साल में 20 से 25 सरकारी स्कूलों को इस board में शामिल किया जाएगा, उन्हें CBSC से उनकी affiliation हटाके इस board की affiliation दिलाई जाएगी, ये कौन से स्कूल होंगे, इसका चैन हम वहां के principals, teachers, parents के साथ मिलके करेंगे और हमें उम्मीद है कि 4 से 5 साल के अंदर voluntarily सारे सरकारी स्कूल और सारे private स्कूल जो हैं वो इस board में शामिल हो जाएगे, इसके एक governing body होगी, जिसके अध्यक्षता education minister करेंगे, इसके एक executive body होगी day-to-day काम के लिए, जिसके अध्यक्षता एक CEO करेंगे, गवर्निंग body में, executive body में, experts होगे ढेच सारे, industry के भी होगे, education के भी होगे, private के, सरकारी स्कूलों के principals होगे, bureaucrats होगे, और आज इस निरने से मैं व्यक्तिकत तोर पे बहुत जादा खुश हूँ, उत्साहित हूँ, मुझे हमेशा ये लगता था, पहले, राजनीती में आने किया करते थे, और हम ही ये लगता था कि हमारी, शिक्षा प्रणालीव काफी ज्यादा दूशित है, जिसकी वज़े से, देश की कई सारी समस्या है, अगर शिक्षा को ठीक किया जाए, तो देश की कई समस्याओं का समाधा निकल सकता है, पिछले 6 साल की हमारी यत्रा, काफ अभी अच्छी रही, और मैं समझता हूँ कि अब ये जो अगला चरण है, जिसमें इस बोड का गठन किया जा रहा है, इसके जरिए शिक्षा के क्षित्र में मूल चूल परिवर्तन होगा, और हमारे जो बच्चे शिक्षित होके निकलेंगे, वो एक तरफ देश की बाच्चे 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 बाच